आपने FCRA में संशोधन किया, उसके बाद कई NGOs ये आरोप लगा रहे हैं कि आप जो उनके पैसे हैं वो आने नहीं दे रहे हैं।
जरूर नहीं आने देंगे। अगर धर्म परिवर्तन के लिए आते हैं तो गैर कानूनी, इस देश के अंदर आंदोलन करने के लिए आते हैं तो गैर कानूनी नहीं आना चाहिए। इस देश ने कानून बनाए, FCRA कानून को हमने कड़ा किया है। आपके उद्देश्य स्पष्ट करिए, आपके कार्यक्रम स्पष्ट करिए, आपके अकाउंट ऑडिट कराइए, क्या तकलीफ है इसमें? अगर ये सब ठीक है तो किसी को नहीं रोका है। अगर ये सब ठीक नहीं है, आपके उद्देश्य ठीक नहीं है, आपके कार्यक्रम ठीक नहीं है, आपका ऑडिट नहीं हुआ है, तो रोकेंगे और रोकना ही चाहिए।
अंग्रेजों के बनाए कानून, इतने पुराने कानून आप लोगों ने बदल दिए, कैसे लगा कि अब वक्त आ गया इनको बदलने का?
नहीं, देखिए, बहुत समय से कम से कम लोकसभा की गृह विभाग की परादर्श परामर्शदात्री समिति जो होती है, इसने चार बार ये सिफारिशें की थी, दो बार लॉ कमीशन ने की थी, और हम जानते थे कि ये कानून भारत के संविधान की स्पिरिट को जमीन पर नहीं उतारते हैं, इसलिए हमने एक बहुत बड़ा एक्सरसाइज किया। उन्नीस से लेकर चौबीस तक का हजारों लोगों से कंसल्टेशन करने के बाद ये किया है, और मुझे आनंद है कि बाय एंड लार्ज देश ने इस कानूनों का स्वागत किया है, इसका नोटिफिकेशन भी हो गया है। और मैं देश की जनता को आश्वस्त करना चाहता हूं, ये कानून भारत की मिट्टी की सुगंध से बने हुए कानून है। ये कानून भारत को विश्व की सबसे आधुनिक क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम देंगे, और एक कानून पूर्णतः अमल में आने के बाद मेरा आपको विश्वास है, मैं स्टडी कर कर बता रहा हूं कि तीन साल में किसी भी एफआईआर का जजमेंट सुप्रीम कोर्ट तक का जाएगा, इसको कोई नहीं रोक सकता। अब समय आ गया है समय पर न्याय को प्राप्त करने का।